देखिए, मैं पूज्य आचार्य प्रमोद कृष्णम जी को साधुवाद देता हूं, देर से आए दुरुस्त आए। मैं कई बार उनसे सवाल पूछा, कई डिबेटों में पूछा, कई जगह सम्मेलनों में पूछा, कई जगह संतों की बैठक में पूछा, कई जगह मुलाकातों में भी पूछा कि पूज्य महाराज जी आप कांग्रेस पार्टी के साथ हैं, कांग्रेस पार्टी के नेताओं को समझाइए, कांग्रेस पार्टी के नेता चलिए ठीक है बीजेपी का विरोध करिए अच्छी बात है, आरएसएस का विरोध करिए अच्छी बात है, आरएसएस मतलब भगवान राम नहीं, बीजेपी मतलब हिंदुत्व नहीं, सनातन नहीं। सनातन पे सबके अधिकार है, हिंदू पे सबके अधिकार है, हिंदुत्व पे सबके अधिकार है, भगवान राम पे सबका अधिकार है, लेकिन इन कांग्रेसियों की बुद्धि शुद्ध नहीं है। एक कॉलोनी में कांग्रेसी वक्त आने पर गिरगिट जैसे रंग बदल देते हैं। आप समझिए, राहुल जी क्या कहते हैं, मंदिर नौजवान जाता है लड़की छेड़ने के लिए, बाद में त्रिपुंड लगा लेते हैं, मंदिर मंदिर दौड़ने लगते हैं। हिंदू और हिंदुत्व में फर्क समझते हैं। वो कहते हैं हिंदुत्ववादी देशद्रोही है, आतंकवादी है। आप देखिए किस प्रकार से राम जन्मभूमि के विरोध में कांग्रेसियों ने सोलह सोलह सत्रह सत्रह वकील खड़े कर दिए, उससे भी नहीं हुआ तो उन्होंने कह दिया कि भाई अभी फैसला नहीं आना चाहिए, इससे बीजेपी को लाभ मिलेगा, वो भी नहीं, कोर्ट नहीं स्वीकार किया। तब आने के बाद ये कहा कि अभी मुहूर्त सही नहीं है, शंकराचार्य जी के पास चले गए, उससे भी नहीं हुआ तो चले आए करे इतनी भीड़ करना अच्छी बात नहीं, कोरोना चल रहा है, उससे भी नहीं हुआ तो कहा करे भाई मैं भी बाबरी मस्जिद का निर्माण कराऊंगा, ये तो गलत फैसला आया। एक से एक टिप्पणी करना दुर्भाग्य की बात है। आचार्य प्रमोद कृष्णम ने सही कहा है, कोई गलत नहीं कहा है, सही कहा है कि हमको बताने की जरूरत नहीं है। हिंदुस्तान के रहने वाला हर व्यक्ति जानता है कौन राम का है और कौन रावण का है, कौन चाहता है कि अयोध्या में राम मंदिर बने, कौन नहीं चाहता राम मंदिर बने। आज मैं डंके के चोट पे कहता हूं, अयोध्या तो झांकी है, मथुरा काशी बाकी है। आज दीपावली अयोध्या में मना रहे हैं, भव्य दिव्य दीपोत्सव कर रहे हैं। आने वाले जनवरी में भव्य दिव्य मंदिर का जो है वो प्राण प्रतिष्ठा करेंगे। उसी प्रकार आने वाले दिनों में भगवान कृष्ण के मैं डंके की चोट पे कहता हूं, एक धर्म गुरु होने के नाते, एक से एक पीठ से जुड़े होने के नाते मैं जिम्मेदारी पूर्वक डंके की चोट पे कहता हूं, जैसे अपेक्षा करता हूं संघ विचार परिवार से, जैसे धारा तीन सौ सत्तर पैंतीस ए को खत्म किया, जैसे आप राम जन्मभूमि मंदिर निर्माण में प्राणों की न्यौछावर करके आपने संघर्ष किया, आज बन रहा है, उसी प्रकार से पार ब्रह्म परमात्मा भगवान श्री कृष्ण की जन्मभूमि पर उस शाही मस्जिद को हटाकर मंदिर बनाने में आप मेरा सहयोग करेंगे, ये आपके ऊपर मेरा विश्वास है। नहीं, देखिए, मैं साधु व्यक्त, साधुवाद व्यक्त करता हूं पूज्य आचार्य प्रमोद कृष्णम जी का। आचार्य प्रमोद कृष्णम जी शुद्ध रूप से कांग्रेसी हैं और कांग्रेस के लिए पूरे जीवन उन्होंने समर्पित कर दिया। ये मुझको दुख है कि आचार्य प्रमोद कृष्णम जी को स्टार प्रचारक नहीं बनाया, सदैव वो स्टार प्रचारक रह-, रहते थे, उनको लिस्ट में नहीं रखा। लेकिन मैं पुनः सवाल खड़ा करता हूं इसलिए क्योंकि कांग्रेस को संतों से कोई जरूरत नहीं है, इसलिए नहीं जरूरत है कि आप देखेंगे इंदिरा जी संतों के चरण में तो रहते थे, लेकिन संतों की सीना दिल्ली में गोली से उन्होंने छलनी करा दिया। संत का सिर्फ मांग यही है कि गौ माता की रक्षा करो, सुरक्षा करो। इस चीज के लेकर दिल्ली में जब संत ने एक सम्मेलन किया तो संतों की सीना गोली से छलनी करने वाली स्वर्गीय इंदिरा गांधी। तो कांग्रेस को संत से कोई लेना देना नहीं है आचार्य जी, कांग्रेस का कोई संत से लेना देना नहीं है। कांग्रेसी वह छद्म भेषधारी एक पार्टी है जो जिसका दादा इस्लाम को मानने वाला, पिता ईसाई, माँ ईसाई, बेटा हिंदू बना फिरता है, तो ये नहीं चलने वाला है। आप समझ सकते हो, कांग्रेस शुरू से हिंदू सनातन संस्कृति को तोड़ने का प्रयास किया। अभी तत्काल में जो घमंडिया गठबंधन है, घमंडिया गठबंधन के तमाम गठबंधन के जो लोग हैं, किसी ने कोरोना, टाइफाइड, एड्स, मलेरिया, किसी ने सनातन उन्मूलन करके कार्यक्रम चलाया, किसी ने रामचरितमानस फाड़ने जलाने प्रतिबंध करने की बात किया, किसी ने हिंदू को आतंकवादी कह दिया, हिंदू मतलब चोर, नीच, लुटेरा। आप समझ सकते हो, इस महागठबंधन के सभी दलों ने ऐसे भाषा का प्रयोग किया। मैं डंके की चोट कहता हूं, किसी का दम हो ना, दम हो, दम हो तो इस्लाम के कुरीति पर बोल के दिखा दो, कोई मोहम्मद साहब के बारे में बोल के दिखा दो, कोई यीशु के बारे में बोल के दिखा दो, नहीं बोल सकते। सनातन सहिष्णु होते हैं, क्या दिक्कत है, कोई भी बोलो, कोई दिक्कत नहीं, कोई तकलीफ नहीं, हिंदू तो ही है, दिक्कत क्या है, खूब गाली दो, खूब सनातन को मिटाने की बात करो, सनातनी कुछ बोलने वाले नहीं है। लेकिन कान खोलकर सुन लो, सनातनी जग चुके हैं, जिसका परिणाम स्वरूप है इतना तेजी से परिवर्तन आया। तीन से साढ़े तीन हो गए, तीन से साढ़े तीन सौ लोग हो गए हैं। आप समझो, एक घंटी डुलाने वाला, शंख फूकने वाला, माला फेरने वाला क्या हो गया पता है आपको? मुख्यमंत्री हो गया भाई। इसलिए अभी भी सजग हो जाओ, सतर्क हो जाओ, बिना सनातन का काम करने वाला नहीं है। और पूज्य आचार्य Pramod Krishnam शुद्ध रूप से कांग्रेसी हैं, कांग्रेसी ही रहेंगे, लेकिन आज उनकी पीड़ा को मैं समझता हूं और उन्होंने सही कहा है, कांग्रेस से सनातन से कोई लेना देना नहीं। अगर जो भी सनातन के बारे में कांग्रेस में बोलेगा उसको कांग्रेसी निकालकर बाहर कर देंगे।